अलु आज हम बनाएंगे आलु राइस आलु का पुलाओ आलु की ताहरी भी बोल सकते हैं एकदम कुछ रसीपी है और जब एकदम आपको कुछ बनाने का दिल ना करें तब आप इसको बना सकते हैं जटपड और कुछ रसीपी है और खाने में भी इसका टेस्स बहुत और हमें लगेंगी दो मीडियम साइस की प्याज है और दो मीडियम साइस के हमने टमाटर लिए बारिक चॉप किए इसको हमने हाफ केजी राइस लिए इसको आदा घंटा हमने भीगा के रखें वन टेबल इस्पून जिंजर गरलिक का पेस्ट है एक मुटी हरा धनिया एक म पड़ी लाइची चोटी लाइची दालचीनी का पीस है तीन से चार लॉंग है थोड़ा हमने इसमें ब्लैक पेपर लिए और इसमें हमने एक स्टार फूल आदा लिए है यह सारा हम जब प्यास करेंगे ताब उसमें डालेंगे हाफ टीस्पून हम इसमें हल्दी लेंगे वन टेबल इस्पून धनिया पड़र है वन टीस्पून हमने गरम मसाला पड़र लिये जीरा है वाफ टीस्पून चिली पाउडर वन टीस्पून और इसमें से हम थोड़ी दभी लेंगे तो से 3 टेबल स्पून यह ऑप्शनल है और हम इसको तेल और घी दोनों इस्तिमाल क जिंजर गार्लिक का पेस्ट नमक यहरे मसाले और यह सारे ड्राय मसाले और इसमें दही डालेंगे अब इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसमें साथ में हम आलू भी मिक्स करेंगे यह सारी चीज़े हमने अच्छी तरह मिक्स करेंगे आप देख सकते हैं अब इसको हम साइट में रखेंगे और प्यास को हम फ्राय करके लेंगे अब इसमें अब इसमें प्यास डालेंगे अब इसमें प्यास डालेंगे इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको दो मिनिट के लिए कवर करके रखेंगे अब हम चेक करेंगे इसमें पर कुझबो के बहुत रशी आ रही है अब इसमें हम पानी एड़ करेंगे हम इसमें तीन गिलास पानी एड़ करेंगे चावल हमारे दो गिलास है हाफ केजी और नमक तो हमने मैरिनेट किये जब आलू को तभी उस टाइम में डाले है इसलिए अब एक जोश आ गया तो इसमें हम राइस को डालेंगे चावल को जो हमने अहां पावर के लिए भीगा के रखा हुआ है इसमें अच्छी तरह उबाल आ गया अब इसमें हम चावल को आट करेंगे अब इसका पानी ड्राय होने तक इसको हम पकानेगे इसका पानी ड्राय होते आया है इसको हमने कवर करके तुट किये हैं इसको हलके हातों से हम इसको चम्मत चलाएंगे चावल ने तो तुटेंगे आलो भी हमारे गल चुके है 80 परसंतर अब इसको दस मिनट के लिए हम दम पे रखेंगे धिम्याज करके 10 मिनट हो गए अभी हम चेक करेंगे बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है और यह पकर रेडी है अभी हम ग्यास ओफ करेंगे इसको डिशाउट करेंगे यह हो गई हमारी आलो की तहारी आलो का पुलाव बहुत ही अच्छा बना है इसमें से खुश्बू भी बहुत अच्छी आ रही है और एकदम कुईक रसीपी है आपने देखे कितने जल्दी हो गई है और आप इसके साथ में दही का रायता कचुमबर है पपड़ है अगर आ आपको मेरी रसीपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्क्राइब करना ना भूले कमेंट भी कीजिए Thank you for watching